अशोक धाम शिव मंदिर, जिसे बाबा अशोकेश्वर धाम के नाम से भी जाना जाता है, बिहार राज्य के lakhisarai जिले में स्थित एक प्रसिद्ध शिव मंदिर है। यह मंदिर धार्मिक और ऐतिहासिक दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है और शिव भक्तों के बीच काफी लोकप्रिय है। अशोक धाम शिव मंदिर का इतिहास पुराना और रहस्यमयी है। यह कहा जाता है कि इस मंदिर का संबंध प्राचीन काल से है और यहाँ का shivling स्वयंभू, स्वतः प्रकट है। मंदिर के नाम के पीछे एक पौराणिक कथा भी जुड़ी हुई है। अशोक धाम शिव मंदिर हिंदू धर्म के अनुयायियों के लिए एक प्रमुख तीर्थ स्थल है। यहाँ पर श्रद्धालु शिवरात्रि, सावन मास और अन्य प्रमुख हिंदू त्योहारों के दौरान बड़ी संख्या में आते हैं। विशेष रूप से सावन के महीने में यहाँ पर कांवर यात्रा आयोजित होती है, जिसमें हजारों श्रद्धालु भाग लेते हैं और बाबा अशोकेश्वरनाथ को जल चढ़ाते हैं। अशोक धाम शिव मंदिर की वास्तुकला भव्य और आकर्षक है। मंदिर के मुख्य गर्भगृह में shivling स्थापित है। इसके अलावा मंदिर परिसर में अन्य देवी देवताओं की मूर्तियां भी स्थापित है। मंदिर के चारों ओर हरे भरे पेड़ पौधे और प्राकृतिक सुंदरता भी है, जो यहाँ की आध्यात्मिकता को और बढ़ाते हैं। अशोक धाम शिव मंदिर में नियमित रूप से पूजा अर्चना, भजन कीर्तन और धार्मिक अनुष्ठान आयोजित होते हैं। यहाँ पर विशेष अवसरों पर भंडारे और जागरण जैसे कार्यक्रम भी होते हैं, जिनमें बड़ी संख्या में श्रद्धालु भाग लेते हैं। मंदिर के प्रांगण में धार्मिक और सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन भी होता है, जो स्थानीय समाज के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। अशोक धाम शिव मंदिर lakhisarai जिले के अशोक धाम गांव में स्थित है। यह स्थान सड़क और रेल मार्ग से अच्छी तरह जुड़ा हुआ है। निकटतम रेलवे स्टेशन lakhisarai जंक्शन है, जो मंदिर से कुछ किलोमीटर की दूरी पर है। सड़क मार्ग से भी यहां तक पहुंचना आसान है और स्थानीय परिवहन के साधन उपलब्ध है। अशोक धाम शिव मंदिर एक महत्वपूर्ण धार्मिक स्थल है, जो श्रद्धालुओं को आध्यात्मिक शांति और भक्ति का अनुभव कराता है। इसका प्राचीन इतिहास, धार्मिक महत्ता और सुंदर प्राकृतिक परिवेश इसे बिहार के प्रमुख तीर्थ स्थलों में से एक बनाते हैं। यहाँ आने वाले श्रद्धालु अपने मन की शांति और भगवान शिव की कृपा प्राप्त करने के लिए इस पवित्र स्थल पर आते हैं।